नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। आज से नया वित्त वर्ष 2021 से 2022 शुरू हो गया है। देश में आज से जरूरतमंद चीजों के दाम बढ़ गए हैं। इसका आपकी जेब पर सीधा असर होगा। हवाई सफर से लेकर mobile phone, bike, car, TV, steel, AC, fridge और कूलर तक सब महंगा हो जाएगा। यानी आम जनता पर आज से महंगाई की मार पड़ने वाली है। देश में आज से हवाई सफर भी महंगा हुआ है। एयरपोर्ट सिक्योरिटी फीस भी घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए आज से बढ़ गई है। यानी आपकी जेब पर डबल अटैक होगा। मोबाइल फोन्स भी आज से महंगे हो गए हैं। बाइक, कार समेत ज्यादातर वाहन आज से महंगे हो गए हैं। मारुति और निसान जैसे कई ऑटोमोबाइल्स कंपनियां गाड़ियों के दाम बढ़ाने का ऐलान पहले ही कर चुकी है। इसके पीछे लागत बढ़ने का हवाला दिया गया था। हालांकि ये बढ़ोतरी कितनी होगी इसका खुलासा अब तक ऑटो कंपनी ने नहीं किया है। टीवी के लिए आज से आपको 2 से तीन हजार रुपए तक ज्यादा दाम चुकाने होंगे। स्टील के लिए भी आज से आपको ज्यादा दाम चुकाने पड़ सकते हैं। इसके साथ ही एसी, फ्रिज और कूलर के लिए भी आज से आपको ज्यादा कीमत चुकानी होगी। कंपनियों ने कच्चा माल महंगा होने के बाद एसी, फ्रिज और कूलर भी महंगे कर दिए हैं। बीमा प्रीमियम भी आज से आपको महंगा पड़ सकता है। यूपी में आज से देसी और विदेशी दोनों तरह की शराब महंगी हो गई। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से गुजरना भी आज से महंगा हो गया है। टोल में कम से कम पाँच रुपए और अधिकतम पच्चीस रुपए की बढ़ोतरी का ऐलान हुआ था। बिहार में लोगों को बिजली आज से महंगी पड़ेगी। पश्चिम Bengal और असम में आज दूसरे चरण के लिए वोटिंग हो रही है। Bengal में आज 30 सीटों पर और असम में उनतालीस सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं। Bengal की सबसे चर्चित सीट नंदीग्राम पर मुख्यमंत्री mamata Banerjee का मुकाबला उनके पूर्व सहयोगी और अब बीजेपी उम्मीदवार शुभेंदु अधिकारी से है। चुनाव को देखते हुए नंदीग्राम में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर दोनों राज्यों के मतदाताओं से मतदान करने की अपील की है। पश्चिम Bengal के चार जिलों में चुनाव है। ये जिले हैं दक्षिण 24 परगना, पूर्वी मिदनापुर, पश्चिम मिदनापुर और बांकुरा। नंदीग्राम में mamata Banerjee और शुभेंदु अधिकारी के बीच हाई वोल्टेज चुनावी प्रचार हुआ था। mamata Banerjee खुद नंदीग्राम में कई दिनों तक जमी रही। वहीं शुभेंदु अधिकारी के समर्थन में अमित शाह से लेकर तमाम बीजेपी के नेताओं ने प्रचार किया। पहले चरण में पश्चिम Bengal में चौरासी दशमलव एक तीन फीसदी मतदान हुए थे। दूसरे चरण के चुनाव में कुल एक सौ इकहत्तर उम्मीदवारों की भाग्य परीक्षा है। वोटरों की संख्या है पिछहत्तर लाख से ज्यादा। कुल बूथों की संख्या दस हजार से ज्यादा है। दूसरे चरण के चुनाव के लिए सभी बूथों को संवेदनशील माना जा रहा है। पहले चरण के चुनाव की तरह ही दूसरे चरण में भी चुनाव आयोग की सुरक्षा पर कड़ी नजर है। गौरतलब है कि पिछली बार के विधानसभा चुनाव में टीएमसी को 21, कांग्रेस को 3, सीपीएम को 4, सीपीआई को 1 और बीजेपी को 1 सीट मिली थी, जबकि 2019 के लोकसभा चुनाव में इन 30 सीटों में टीएमसी 18 और बीजेपी 12 सीटों पर आगे थी।
आज से हरिद्वार में महाकुंभ 2021 की औपचारिक शुरुआत हो गई है। कोरोना के साय में शुरू हुए दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक मेले में महामारी का असर दिख रहा है। कोरोना गाइडलाइंस और बढ़ते संक्रमण की वजह से श्रद्धालुओं की भीड़ में कमी देखी जा रही है। गाइडलाइंस की वजह से हर की पौड़ी पर श्रद्धालुओं की संख्या बाकी दिनों के मुकाबले कम देखने के लिए मिली है। स्थानीय पुरोहितों का कहना है कि साल 2010 में कुंभ के दौरान हर की पौड़ी पर पैर रखने तक की जगह नहीं थी, लेकिन इस बार कोरोना की वजह से यहाँ श्रद्धालुओं की संख्या काफी कम है। महाकुंभ में आने के लिए श्रद्धालुओं को बहत्तर घंटे पुरानी कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी। इसके अलावा कुंभ के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य होगा, तभी कुंभ मेले क्षेत्र में एंट्री मिल पाएगी। नारसन बॉर्डर पर बाहर से आने वाले लोगों की कोरोना जांच कर ही एंट्री दी जा रही है। बारह राज्यों से आने वाले जो भी लोग हरिद्वार जिले में प्रवेश करेंगे उन्हें पहले बहत्तर घंटे की कोविड नेगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी। नेगेटिव रिपोर्ट न होने पर उन्हें वापस भेजा जाएगा। कुंभ में सुरक्षा के लिए बेहतर इंतजाम किए हुए हैं। कुंभ क्षेत्र पर नजर रखने के लिए सीसीटीवी कैमरों से निगरानी की जा रही है। इसके अलावा बकाया कंट्रोल रूम बनाया गया है। इसके कंट्रोल रूम में 24 पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं जो सीसीटीवी कैमरों के जरिए पूरे कुंभ क्षेत्र में नजर रख रहे हैं। इसके अलावा हर गाड़ी की स्क्रीनिंग होगी और मास्क न पहनने वाले व्यक्ति की जानकारी तत्काल पुलिस को दी जाएगी। सीओ कुंभ ने बताया कि राज्यों की सीमा के सभी बॉर्डर पर पुलिस के साथ ही पैरामिलिट्री फोर्स तैनात कर दी गई है। गाड़ियों की चेकिंग कर लोगों की बहत्तर घंटे पहले की आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट चेक कर ही आगे भेजा जा रहा है। GoodMorningIndia की खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए NewZ World India.